मैं doctor Ankit Kumar Jain, dermatologist and hair transplant surgeon, hair free hair grow clinic, Bhopal. दोस्तों, क्या आप बालों के झड़ने से बहुत कम उम्र से परेशान हो रहे हैं? क्या आपके बाल बहुत ज़्यादा जल्दी झड़ रहे हैं? काफ़ी कम उम्र से ही आपको हेयर लॉस का सामना करना पड़ रहा है? तो दोस्तों, बालों का झड़ना एक बहुत नॉर्मल प्रोसेस है जो सबके साथ होता है, लेकिन एक्सेस में बालों का झड़ना या बहुत कम उम्र में बालों का झड़ना ये अलार्मिंग हो सकता है। अगर फैमिलियल आपके यहाँ बाल्डनेस का प्रॉब्लम है या गंजेपन का प्रॉब्लम है, आपके फादर या मदर की तरफ गंजेपन का प्रॉब्लम है, आपके मामा साइड, चाचा साइड या ग्रैंडफादर या इनको, तो ये बालों का अर्ली एज में झड़ना या पतला होना अलार्मिंग हो सकता है, ये गंजेपन की स्टार्टिंग हो सकती है। तो आपको इसके बारे में थोड़ा अवेयर रहना चाहिए और आपके हेयर फॉल को आपको बचाना चाहिए। तो दोस्तों, आज हम यंग एज में या टीन एज में बालों के झड़ने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं ये डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपको इन कारणों की जानकारी हो जिन कारणों से हेयर फॉल होता है, तो आपके लिए ये रोकना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो दोस्तों, आप शुरू करते हैं कि यंग एज में कौन-कौन से ऐसे कारण हैं जिनसे ज़्यादातर बाल झड़ते हैं। पहला इम्पोर्टेंट कारण है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। जो हमारा आज का लाइफस्टाइल है उसमें हम ज़्यादातर जंक फूड की तरह अट्रैक्ट होते हैं। जंक फूड में ज़रूरी प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, आयरन, ये सारे चीज़ें जो बालों के पोषण के लिए ज़रूरी हैं, इवन बॉडी के पोषण के लिए या न्यूट्रिशन के लिए ज़रूरी होते हैं, ये हमें सफिशिएंट मात्रा में नहीं मिल पाते हैं। काफ़ी इनमें कमी होती है इन चीज़ों की। तो इस कारण से बालों को सफिशिएंट न्यूट्रिशन ना मिलने के कारण हेयर फॉल की प्रॉब्लम आती है। और इसी जंक फूड के कारण, हाई फैट डाइट के कारण हार्मोनल इम्बैलेंस भी होते हैं और जिससे हमें मेल पैटर्न या एंड्रोजेनेटिक या अनुवांशिक गंजेपन की प्रॉब्लम भी बढ़ सकती है। दोस्तों, दूसरा कारण मेडिकल कोई कंडीशन का होना, जिसमें काफ़ी कॉमन कारण है थायराइड प्रॉब्लम का, हाइपोथायरॉयडिज्म का होना, जो बालों के झड़ने का एक बहुत प्रोमिनेंट कारण माना जाता है। बहुत सारी अदर एंडोक्राइनल अबनॉर्मलिटीज़ भी होती हैं जो बालों के झड़ने का कारण बनती हैं। तो समय से इन कंडीशंस को पहचानना और उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट करना ज़रूरी है ताकि ये कारण आपके बालों के झड़ने का ना बने। इसके अलावा फीमेल्स में एक कारण होता है PCOD, polycystic ovarian disease, जिसमें भी कहीं ना कहीं हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, जिस कारण से फीमेल्स को फेशियल हेयर ग्रोथ होती है और स्कैल्प पे hair fall का प्रॉब्लम होता है। तो ये कंडीशन भी जल्द से जल्द आइडेंटिफाई होना ज़रूरी है और इसका भी जो पॉसिबल ट्रीटमेंट है वो करना ज़रूरी है। दोस्तों, तीसरा जो इम्पोर्टेंट कारण है जो यंग एज में बहुत ही कॉमन है, it is stress. Stress के कारण सब कुछ चीज़ें इरेगुलर हो जाती हैं, हमारा खान पीन, हमारी स्लीप पैटर्न, ये सारा इरेगुलर हो जाता है। सब चीज़ें जब इरेगुलर चलती हैं तो प्रॉपर न्यूट्रिशन बालों को नहीं मिलता है, प्रॉपर ऑक्सीजनेशन नहीं होता है और उस कारण से बालों का झड़ना बहुत कॉमन है। और इस पर एक और जो एडिशनल फैक्टर आ जाता है Stress में, कई लोग एडिक्टिव पदार्थ कंज्यूम करने लगते हैं जैसे कि अल्कोहल है या स्मोकिंग है, तो ये भी बालों को काफ़ी हद तक फिर डैमेज करने लगते हैं और बालों के झड़ने का कारण बनते हैं। दोस्तों, अगला कारण है, जैसे कि मैंने डिस्कस किया था कि अनुवांशिक गंजापन या फैमिलियल कारण, जब आपके फादर मदर के साइड में जैसे मामा हो गए या आपके फादर साइड में चाचा हैं, ग्रैंडफादर हैं, वहाँ नाना हैं, इनमें किसी को अगर ये अनुवांशिक गंजेपन की शिकायत रही है, इनके हेयर लाइन रिसीड हुई है, गंजापन आया है, तो ये आपके लिए भी हो सकता है कि फैमिलियल आपको भी ये गंजापन ट्रांसफ़र हो और आपको भी बालों का झड़ना या बालों का पतला होना और धीरे धीरे बालों का लॉस होना स्टार्ट। दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट कारण teenage में जो होता है वो हेयर स्टाइलिंग या हेयर प्रोडक्ट्स का बहुत ज़्यादा यूज़ करना होता है। हेयर स्टाइलिंग के लिए या हेयर ड्रेसिंग के लिए हम काफ़ी सारे ऐसे हार्मफुल केमिकल्स यूज़ करने लग जाते हैं जो बालों को डैमेज करना शुरू कर देता है। तो हमें इन प्रोडक्ट्स का भी मिनिमाइज़ करना है इस्तेमाल, ताकि आपके बालों का डैमेज कम से कम हो सके। दोस्तों, एक और कॉमन कंडीशन होती है मेडिकल कंडीशन जिसे एलोपेशिया एरियाटा बोलते हैं। ये एक तरह की ऑटोइम्यून कंडीशन होती है जिसमें आपके बॉडी के इम्यून सेल्स, प्रतिरोधक क्षमता वाले सेल्स जो रोगों से लड़ते हैं, वो आपके बालों को फॉरेन बॉडी मान के, बाहर का मान के उन पर अटैक करने लगते हैं और उनको डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। तो उससे पैचेस में आपके शरीर में बाल जाने लगते हैं। दोस्तों, ये कंडीशन काफ़ी माइल्ड से काफ़ी सीवियर तक हो सकती है। ये एक दो पैच से लेके पूरे शरीर पे भी पैचेस बनना या पूरे शरीर से कुछ एरिया में बाल चले जाना या पूरे शरीर से ही बाल चले जाना, इतना सीवियर तक ये हो सकती है। तो इसको भी अर्ली स्टेज में आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है ताकि ये आपको पूरी तरह से आपके शरीर से बालों को लॉस ना करे। दोस्तों, एक और मेडिकल कंडीशन होती है टेलोजन एफ्लूवियम, जो भी काफ़ी कॉमन है यंग एज में hair fall के लिए।
और ये कंडीशन कोई भी फिज़िकल, इमोशनल या मेंटल स्ट्रेस के बाद जनरली आती है, जैसे कि बीमार हो जाना, कोई क्रॉनिक इलनेस बने रहना या किसी तरह का स्ट्रेस होना, घर में जैसे झगड़ा हो गया घर में, या फिर एग्ज़ाम का टेंशन है, या फिर आ, हम बीमार हैं लंबे समय से, काफ़ी तेज़ बुखार आया, काफ़ी समय तक हमें रेस्ट करना पड़ा, जॉइंडिस है या टीबी है या ऐसी कोई इलनेस है, प्रेगनेंसी भी एक मेजर स्ट्रेस होता है बॉडी पे, जिसके कारण कई बार बॉडी के एनाजन हेयर जो होते हैं वो टेलोजन हेयर में कन्वर्ट हो जाते हैं और टेलोजन हेयर हमारी बॉडी का फॉलिंग हेयर होता है, जो कि फिर ग्रेजुअली फॉल होना शुरू हो जाता है। बट जनरली अगर ये स्ट्रेसर या ये हटा दिया जाए जो बॉडी पे जो कॉज है, तो ये जनरली कंडीशन रिवर्स हो जाती है और थोड़ा बहुत न्यूट्रिशनल सपोर्ट इसमें सफिशिएंट हो। तो दोस्तों, इन सारी बातों को ध्यान में रख के जो भी हमने कारण समझे या उनको हम कैसे रोक सकते हैं, तो इनसे हम अपने हेयर फॉल्स को रोक सकते हैं और यंग एज में हम बाल्ड होने से बच सकते हैं या काफ़ी hair fall से होने वाली जो अदर प्रॉब्लम्स हैं जैसे सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की कमी होना, तो ये सारी चीज़ों को हम फेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो में काफ़ी हेयर लॉस के कारण या teenage में hair fall के कारण के बारे में जानकारी मिली होगी। अगर और भी आप हेयर से रिलेटेड वीडियोस चाहते हैं, hair treatment, hair transplant से रिलेटेड, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें हम काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस डालने वाले हैं और आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, आपकी कुछ क्वेरीज हों जो कि हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपकी सॉल्व करने के लिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं इजाज़त चाहूँगा। Good bye.